अगर आपके इंस्टाग्राम में इस तरीके की प्रॉब्लम आती है Allow access to media to share photos and videos Instagram needs access to storage on your device तो ये प्रॉब्लम क्यों आती है और कैसे इसको आप solve कर सकते हैं उसके बारे में बात करेगे तो यहां से जैसे कि आपको कोई story डालनी है अपने phone से कोई photo या video की तो यहां पर इस तरीके से लिखा आ रहा है swipe up करने पर ठीक है तो अब इसका जो मतलब है वो हम समझते है कि आपको Instagram को जो है आपके phone की media को use करने का access देना होगा ठीक है तो ही Instagram जो है आपके phone की photos और videos को जो है access कर पाएगा ठीक है तो उसके लिए जो है यहां पर एक option देख सकते है allow access का है तो इस पर अगर आप tap करते है तो यहां से Instagram के लिए app info show हो जाती है और इसमें आप जो है app permissions को manage कर सकते है Instagram के लिए ठीक है तो यहां Instagram के लिए apps permission जो है आप settings में जाकर भी easily manage कर सकते है तो उसके लिए आपको apps में आ जाना है manage apps में आ जाना है और फिर यहां से सर्च करना है Instagram तो यहां पर आप देख सकते है app info ओपन हो जाएगी इसमें app permissions में यहां देख सकते है कि Instagram के लिए जो यहां पर यह permissions है वह allowed है और यह permissions allowed नहीं है तो यहां पर files and media की जो app permission है उसको आपको जो है allow कर देना है ठीक है तो अब जो है Instagram files and media को जो है access कर पाएगा ठीक है तो अब यहां से Instagram को अगर आप open करते है तो अब यहां देख सकते है कि यहां पर load हो रहा है और यहां पर जो है आपके phone की photos और videos यहां पर show हो जाएगी ठीक है तो यहां यह अभी load हो रहा है और यहां पर यह photos यहां पर आगी है तो अब आप easily जो है story add कर सकते है phone के storage से क्योंकि आपने phone के storage के use की जो एप permission है वो Instagram को allow कर दिये अब झाल को जाएगी अब